कोटाइब आपरका डाप डापुडगी गिली छूँप और नेक गायोँ आपरका डापुडगी गिली छूँप और मैं ह आ गई हेलो एवरीवान माई नेम इस वेदिगा गोटारी एड़ टाइटल ओव दे स्टोरी इज मेरी जादूई टोपी तो एक समय की बात है जब थुनिया में कहीं अजूबे वहा करते थे एक गरीब मच्छुआ था उस समूद में उसकी नाव चला के अपना गुजाला करता था एक दिन समूद में एक दुफान आया उसकी जान तो बच गई लेकिन उसकी नाव दूब गई वो उदास मन से अपने खड़ गया और अपनी पतनी से बोला मेरी एक लोटी नाव थी अब वो मेरे पास नहीं रही अब अपने खड़ का गुजारा कैसे होगा पतनी बोले फिक्र मत केज़े अब पीड कितने से एक नाव बना सकते है वो मचवारा खुश हो कर बोला अरे वाँ ये तो कमाल कंपाई है ठीक है मैं इसी समय जाऊंगा और सूखे पेड का समय लाँगा वो शूखे पेड के तलाश में नेकल पड़ा तो वो कहीं रास्ता फटक गया अफ़ो लगता है कि मैं रास्ता फटक गया हूँ तो अफ़ो कुछी दूर पर एक मकाम दिखाई दे रहा है ठीक है मैं वहाँ जाता हूँ और कुछ मदद मांगता हूँ मच्वारोश उस मकाम की तरफ निकल पड़ा तो इसने खड़का दरवाजा कट कट आया एक बुड़े आदमी ने दरवाजा खोला और बोला कहिए मैं तुमारी क्या मदद कर सकता हूँ नोजवान कुछ वारा बुला नरसल में जंगल में रास्ता फट गया हूँ क्या मैं आपके खड़ एक राच रह सकता हूँ पुड़े आदमी ने उसको अंदर बुलाया और एक राच रहने के जाड़ दे मचवारा खड़के अंदर एक पिछे पलंग पर बैट कया कुछ देर के बाद इस मचवारा ने वापस कहा सुनिये क्या मुझे मैं बहुत फूका हूँ मुझे कुछ खाने के लिए मिल सकते हैं वो बोला हाँ तुम यहां आराम करो पेट तुम यहां आराम करो पेटे मैं कुछ ही देर में आता हूँ खाना लेकर लेकिन मचवारे को अतनी फूब लगी थी कि वो बहुत मैचैन था यह जानने के लिए कि आखिर खाने में बना क्या है तो वो उस कमरे में चाकने लगा जहां वो बुड़ा आदमी गया था मचवारे ने देखा कि वो बुड़ा आदमी वह रखी कैप को पहना और गायब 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 बोला और वो वहां से गायब हो गया मचवारा भी वहां गया और उसने एक और रखी कैप को पहना इसने भी गायब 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 बोला और ये क्या मचवारा भी वहां से गायब हो गया तो अब वो दोनों ऐसी छगा पर पहुँच कर जा बहुत सस्त वादिस्ट खाना रखावा था मचवारा खाना खाने लगा उसने देखा कि वो पुड़ा आदमी वहां से कुछ खाना चुड़ा लहा है तो वो बोला अहां अब बाया मज़ा के आप क्या करते हैं अहां वो दादि में बोला बेटा बेटा तुम्हे नहीं आना चाहिए था मचवारा बोला आप मुझे मत बताईए के मुझे क्या हा करना है और क्या नहीं मचवारा बोली भुड़ा आदमी बोला ठीक है जैसी तुम्हारी इच्छा मुझे यहां से जाना रहे निकलना चाहिए था आदमी वहां से चला गया मचवारे ने स्वादिस्ट खाने का बस पूरा नंद लिया और मचवारे को नेंद आने लगी कितना स्वादिस्ट खाया था हां अब तो मुझे नेंद भी आ रही है अब मचवारा उस दख खाने के तलाश पे सो गया कुछी देर के बाद वहां एक दोही सीपाही आई और मचवारे को ठाके महाराज के पास ले गई और बोले महाराज यही है वो चोड जिसे हमें तलाश थी यह रोज हमारे रसोई खर में आके खाना चुडा लेता था इंतर परमाने उसको सुखी पेड के तरने से बांधने का बुखम दिया बुखम दिया तो सिपाडियों ने सुखी पेड के तरने से मचवारे को बांध दिया मचवारा चोच लगा कुछ सोचो कुछ सोचो कुछ सोचो हाँ मुझे वो मेरी कैप पेरनी चोईए बस आखरी बाल मुझे वो बड़ी अच्छी लगती है सिपाडियों ने कहा बस इतनी सी बात सिपाडियों ने मचवारे को उसकी कैप लाकर देजी और जैसे ही मचवारे ने वो कह पहनी गायब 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 बोला और वो सूखी पेड के तने के साथ वापस अपने खड़ पहुच गया और उसने सोखी पेड के तने से एक नई छोटी सी नाव भी बनाए तो देखा बच्चो कैसे मचवारे ने उसकी जान बचाई बाई हुआ